To my YouTube channel. तो गूगल स्टैकिंग से रिलेटेड मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि मैम लास्ट video भी अपलोड कर दीजिए। तो I promise मैं वो दो तीन दिन में डेफिनेटली अपलोड कर दूंगी। थोड़ा सा टाइम का इशू हो रहा है, इस कारण से मैं वो video कंप्लीट नहीं कर पा रही हूँ। बट आज की इस video में मैं आपके साथ चार backlink साइट शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें कि आप आर्टिकल्स भी पोस्ट कर सकते हैं और मल्टीपल backlinks बना सकते हैं। चार आपको रेफरिंग डोमेन मिल जाएंगे। बट यहाँ पर जो होगा, हमारी तीन वेबसाइट्स जो रहेंगी वो हमारी नो फॉलो होगी और एक वेबसाइट हमारी dofollow होगी। तो बैक चैनल पे नहीं हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, video को लाइक कर दीजिएगा और अपने SEO Friends और ब्लॉगर Friends के साथ मेरे इस चैनल को शेयर करना ना भूलेगा। तो चलिए आइए आज का video हम स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो organic traffic है वो 6.1 के है। 6.1 के traffic एक बहुत अच्छा नंबर बन जाता है जब यहाँ से आपको कॉन्टेक्चुअल backlink मिलना हो। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यूएस से यहाँ पे 45% traffic है, then Korea से है और इंडिया से भी यहाँ पे 14% traffic है, फिलीपींस से भी traffic और कनाडा से भी traffic है। और अगर आप अपना जो वेबसाइट है वो यूएस organic traffic आप यहाँ पे अचीव करना चाहते हैं तो ये वेबसाइट आपके लिए बहुत ही एकदम सही वेबसाइट है और आप इस वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से आपका organic traffic तो इंक्रीज होगा ही होगा, साथ में आपका रेवेन्यू भी इंक्रीज होने की पॉसिबिलिटी बन जाएगी। और अगर आप इंडिया के लिए अपनी वेबसाइट टारगेट कर रहे हैं तब भी आपकी ये वेबसाइट बहुत बढ़िया है, क्योंकि 14% traffic आप यहाँ पे देख सकते हैं वो इंडिया से है। और अगर मैं इस पे backlink बनाने का प्रोसीजर शेयर करती हूँ तो backlink बनाने का प्रोसीजर भी बहुत ज़्यादा सिंपल है my friends. आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको ज्वाइन इन का ऑप्शन मिल जाएगा, ज्वाइन now का ऑप्शन, ज्वाइन now पे आप क्लिक कर लेंगे और फिर आपको यहाँ पे अपना first name, last name, email address, password, confirm password, user name और यहाँ पे I am not a robot पे आप क्लिक कर देंगे। तो हम फटाफट से इस फॉर्म को फिल कर लेते हैं। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सारा फॉर्म फिल कर दिया है, I am not a robot पे क्लिक कर दिया, then continue पे क्लिक कर दिया है। और अब आपको यहाँ पे अपनी प्रोफाइल सेटअप करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपने यहाँ पे अपना फ़ोटो लगा देना है। मैंने यहाँ पे अपना फ़ोटो लगा दिया है और यहाँ पे आप अपना एक छोटा सा बायो ऐड कर देंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। और अब इन्होंने आपकी इस ईमेल आईडी पे कोड भेजा होगा, उस कोड को आपने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देना है। स्पैम में आ सकता है आपका ये कोड। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पे इसको अपग्रेड करने का ऑप्शन भी है। यहाँ पर आप इसको मंथली फाइव डॉलर पे करके जो है यहाँ से आप अपना इसको अपग्रेड कर सकते हैं। और यहाँ पे अपने क्लाइंट्स के लिए मल्टीपल आर्टिकल्स भी पोस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, फिर आपको dofollow backlink मिलेगा, परमानेंट आर्टिकल्स रहेंगे और स्पॉन्सर टैग तो बिल्कुल भी नहीं रहेगा। ठीक है, तो आप यहाँ पे इस तरह से भी आप इसको चूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पे इसको फाइव डॉलर जो है यहाँ पे इसका सब्सक्रिप्शन लेके आपके जो आपके क्लाइंट्स के प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं आप यहाँ पे उनके मल्टीपल आर्टिकल्स पोस्ट कर सकते हैं। और या फिर आप यहाँ पर जो है फ्री आर्टिकल भी यहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं। तो हम एक आर्टिकल पोस्ट करके देख लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एंकर टैग बना दिए यहाँ पर, और यहाँ पर हम अपने टैग्स डाल देंगे। पब्लिश नाउ, यहाँ पे आप इमेज भी लगा सकते हैं, फीचर्ड इमेज। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे आर्टिकल जो है वो लाइव हो चुका है। और अगर हम इसके dofollow नो फॉलो की बात करते हैं तो ये हमें नो फॉलो backlink मिला, लेकिन ये हमें कॉन्टेक्चुअल नो फॉलो backlink यहाँ पे अचीव हुआ है। बट अगर आप यहाँ पे इसका सब्सक्रिप्शन बाय कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे जो backlink है ये आपको dofollow backlink मिलेगा। तो वेबसाइट के नेम की बात करते हुए वेबसाइट का नेम आप यहाँ पे देख सकते हैं live positively dot com. Live positively dot com जो है आज की आपकी ये first no follow contextual backlink website का नेम है। और सेकंड वेबसाइट आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारी डॉट ओ आर जी वेबसाइट है और यहाँ पे भी backlink बनाने का प्रोसीजर बहुत सिंपल है। यहाँ से आपको नो फॉलो कॉन्टेक्चुअल backlink मिलेगा और यहाँ से आपको जो है एक रेफरिंग डोमेन और मल्टीपल backlinks अचीव हो जाएंगे। तो backlink बनाने का प्रोसीजर अगर मैं आपके साथ शेयर करती हूँ तो टॉप बार पे राइट हैंड साइड पे आपको साइन इन का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे आप क्लिक कर लेंगे और फिर आपको Google अकाउंट या फेसबुक अकाउंट को यूज़ करके आप यहाँ पे साइन इन कर सकते हैं। और या फिर आप यहाँ पे क्रिएट अकाउंट भी कर सकते हैं और यहाँ पे आप प्रॉपर फॉर्म फिल करके और इस पे अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो मैं Google अकाउंट को यूज़ करके यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट कर रही हूँ, यहाँ पे साइन इन कर रही हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है। और अब हम एक बार जो है अपना यहाँ पे प्रोफाइल भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप अपना फ़ोटो लगा सकते हैं, यहाँ पर आप अपना नेम चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर आप अबाउट मी का इस सेक्शन को फिल कर सकते हैं और यहाँ पर आपको सोशल अकाउंट्स को भी इंटीग्रेट करने का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर आप अपने फेसबुक को यहाँ इसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने इस प्रोफाइल को कंप्लीट कर लेंगे और फिर आपको यहाँ पे टॉप बार पे राइट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आप क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आप अपना एक फ़ोटो लगा लेंगे और यहाँ पर आप अपना टाइटल पोस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने अपना टाइटल डाल दिए, यहाँ पे हमने अपने टैग्स डाल दिए।
यहाँ पर हमने अपना आर्टिकल पेस्ट कर दिया है। तो यहाँ से आप पूरी इसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पर आप वीडियोस भी अपनी ऐड कर सकते हैं और यूट्यूब की वीडियोस ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आप इमेजेस ऐड कर सकते हैं। तो इसको आप प्रॉपर एक अच्छा फॉर्मेट बना सकते हैं और इस तरह से। और फिर यहाँ पे आप अपना एंकर टैग भी बना देंगे और फिर आप इसको पब्लिश पे क्लिक कर देंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ये आर्टिकल रेडी हो चुका है। और अगर हम इसको do follow no follow check करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा नो फॉलो backlink है, ठीक है। और डोमेन अथॉरिटी भी आप यहाँ पे देख सकते हैं थर्टी टू इसका डोमेन अथॉरिटी है, स्पैम स्कोर इसका एट परसेंट है, बट स्टिल यहाँ से आपको एंकर टैग मिलेगा और यहाँ पर जो आप अपने मल्टीपल backlinks पोस्ट कर सकते हैं और यहाँ सबसे बड़ी बात यहाँ पर आप अपना आर्टिकल पोस्ट कर सकते हैं। और do follow no follow backlinks का जो रेशियो होता है वो आपका मतलब कि ऐसा नहीं है कि सारे के सारे आपके dofollow backlinks होने चाहिए, कुछ आपके नो फॉलो backlinks भी होने चाहिए। तो आप इसको यूज़ कीजिए और डेफिनेटली आप अपनी वेबसाइट के लिए एडवांटेज लीजिए। वेबसाइट के नेम की बात करते हुए वेबसाइट का नेम आप यहाँ पे देख सकते हैं like F M dot O R G. Like F M dot O R G आज की हमारी second no follow contextual website का नेम है।
थर्ड वेबसाइट का डोमेन अथॉरिटी आप देख सकते हैं थर्टी थ्री है। स्पैम स्कोर आप यहाँ पे देख सकते हैं, स्पैम स्कोर इसका बिल्कुल भी स्पैम स्कोर नहीं है। और यहाँ से आपको एक रेफरिंग डोमेन और मल्टीपल backlinks अचीव हो जाएंगे। और यहाँ पर जो है आप अपने मल्टीपल backlinks बना सकते हैं और वो कॉन्टेक्चुअल backlinks बना सकते हैं। आप यहाँ पे अपने मल्टीपल आर्टिकल्स पोस्ट कर सकते हैं। तो backlink बनाने का प्रोसीजर भी इस पर बहुत सिंपल है। टॉप बार पे राइट हैंड साइड पे आपको साइन इन का ऑप्शन मिलेगा, साइन इन पे आप क्लिक कर लेंगे और फिर आपका यहाँ पे साइन अप का ऑप्शन भी हाईलाइट हो जाएगा। और यहाँ पर जो है आप यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करके अपना यहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं या फिर आप साइन इन विद Google भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे साइन इन विद Google कर लेती हूँ और यहाँ पे हमने अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने अपना यहाँ पे अकाउंट हमारा क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ से आप अपने रिलेटेड किसी भी कैटेगरी को आप फॉलो कर सकते हैं, जैसे मैंने किसी को एक फॉलो कर लिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके पास एक तो आपका प्रोफाइल है, तो प्रोफाइल को भी आप अपना पूरा एडिट कर लीजिएगा, यहाँ पे फ़ोटो वगैरह लगा दीजिएगा सेटिंग्स में जाकर। तो यहाँ पे अपना लोकेशन ऐड कर लीजिएगा, यहाँ पे आप अबाउट इन्फो ऐड कर दीजिएगा। सोशल पे जाके यहाँ पर आप इन वेब इन जो लिंक्स को ऐड कर दीजिएगा। तो मैं अपने यूट्यूब चैनल के लिए backlink बना रही हूँ, तो मैंने अपना यहाँ पे अपना यूट्यूब चैनल का लिंक ऐड कर दिया है। आप अपने blog का या वेबसाइट का लिंक यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और फिर हम इसको सेव कर देंगे।
और फिर आपको यहाँ पे ऊपर राइट पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना टाइटल, टैग्स और यहाँ पे अपना आर्टिकल पेस्ट कर देना है। तो हम इसको फटाफट से फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने अपना टाइटल ऐड कर दिए, यहाँ पे हमने अपने टैग्स ऐड कर दिए और यहाँ पे हमने अपना आर्टिकल पेस्ट कर दिए। यहाँ पे हमें एंकर टैग अचीव हो रहा है जो कि एक बहुत ही अच्छा SEO मैट्रिक होता है हमारा। और यहाँ पर आप अपनी वीडियोस ऐड कर सकते हैं, आप अपना इमेज ऐड कर सकते हैं, आप इसकी अच्छे से फॉर्मेटिंग कर सकते हैं और फिर आप इसको पब्लिश पे क्लिक कर देंगे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका आर्टिकल जो है यहाँ पे पब्लिश हो चुका है। और dofollow नो फॉलो की बात करते हैं तो डेफिनेटली ये हमारा जो है नो फॉलो backlink होगा। जी हाँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमें नो फॉलो backlink अचीव हुआ है, बट यहाँ पे आपको contextual no follow backlink achieve हुआ है। यहाँ पे आपको एंकर टैग भी मिल गया है। और वेबसाइट के नेम की बात करते हुए वेबसाइट का नेम आप यहाँ पे देख सकते हैं the Amber post dot com. The Amber post dot com जो है आज की हमारी थर्ड वेबसाइट का नेम है। फोर्थ वेबसाइट का डोमेन अथॉरिटी आप देख सकते हैं 41 है, स्पैम स्कोर इसका 9% है, बट यहाँ से आपको जो है dofollow backlink मिलेगा। और backlink बनाने का प्रोसीजर बहुत ज़्यादा सिंपल है। यहाँ पर जो है आपको क्रिएट एन अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे आप क्लिक कर लेंगे और फिर आप इस फॉर्म को फिल कर लेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ये सारा फॉर्म फिल कर दिया। यहाँ पे सिंपल यूज़र कस्टम फील्ड में आप कुछ भी जो भी आपका पासवर्ड होगा या कुछ भी होगा उसको आप यहाँ पे फिल कर दीजिएगा और साइन अप पे आप क्लिक कर लीजिएगा। और फिर आपका जो है यहाँ पर भी ये ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप अपना रैंडम डेट ऑफ बर्थ जो है वो यहाँ पे आप फिल कर दीजिएगा और I am not a robot पे क्लिक करके by creating a your account you agree to your terms and privacy policy यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे, साइन अप पे आप क्लिक कर देंगे और आपका यहाँ पे अकाउंट क्रिएट हो चुका है। इन्होंने आपको वेरिफिकेशन का ईमेल भेजा है, उस ईमेल पर आप क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे को यहाँ पे वेरिफिकेशन ईमेल भी रिसीव हो चुका है। और अब आप यहाँ पर जब अपना फ़ोटो ऐड कर देंगे, कंट्री, लोकेशन और अपना वर्क टाइटल, ये सब कुछ आप अपना प्रोफाइल अच्छे से ऐड कर लेंगे। यहाँ पर आप किसी को भी एज अ फ्रेंड ऐड कर सकते हैं, इसको फिनिश कर देंगे। और प्रोफाइल फ़ोटो लगाए बिना ये आपको आगे प्रोसीड नहीं करने दे रहे, तो हम प्रोफाइल फ़ोटो लगा लेते हैं। तो I guess हमें इस बाकी की इन्फॉर्मेशन भी फिल करनी ही पड़ेगी, तभी हम यहाँ पे जो अपना आगे इस ये हमें प्रोसीड करने देगा। तो one pix one fifty pixel by one fifty pixel का आपको यहाँ पे जो है आपको इमेज ऐड करना है, वो आप अपना इमेज रिसाइज कर सकते हैं ऑनलाइन टूल को यूज़ करके।
तो प्रोफाइल फ़ोटो ऐड करने के बाद हम अब हम यहाँ पे अपने जो है इन ऑप्शंस को चूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले तो हम अपना यहाँ पे प्रोफाइल कंप्लीट कर लेते हैं। तो सेटिंग्स में चले जाएंगे, यहाँ पे आपको एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पे आप बेसिक पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर जो है आपको अपनी वेबसाइट ऐड करने का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पे आप अपना एक छोटा सा बायो ऐड कर सकते हैं, यहाँ पे कंट्री ऐड कर देंगे। यहाँ पे आप अपना blog या वेबसाइट जिसके लिए भी आप backlinks बना रहे हैं उसका जो लिंक है आप यहाँ पे ऐड कर देंगे और सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे। कंट्री सिलेक्ट करना इम्पॉर्टेंट है, तो मैंने रैंडमली एक कंट्री सिलेक्ट कर ली है। और यहाँ पे हम सोशल लिंक्स को भी एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर भी जो है आप अपना आ, इस इन सभी को फिल कर दीजिएगा, तो जो भी आपकी यहाँ पे प्रोफाइल्स बनी होंगी उनको भी यहाँ पे एडवांटेज मिल जाएगा। तो सेव चेंजेस पे हमने क्लिक कर दिया है। तो अब मैं दोबारा से अपनी प्रोफाइल पे जाती हूँ। आप इन सभी को फिल कर दीजिएगा ताकि आपकी जो प्रोफाइल है वो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाए, ट्वेंटी फाइव परसेंट ना रहे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमें hundred percent do follow backlink achieve हुआ है। और यहाँ पर आप यहाँ पर आप मल्टीपल backlinks भी बना सकते हैं। यहाँ से आपको एक रेफरिंग डोमेन और मल्टीपल backlinks मिल जाएंगे। यहाँ पर आप वीडियोस अपलोड कर सकते हैं, ऑडियोज़ अपलोड कर सकते हैं और आप यहाँ पर जो है मल्टीपल पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं, वॉइस नोट्स दे सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपनी पीडीएफ फाइल्स वगैरह अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो I hope आपको ये फोर्थ वेबसाइट भी काफ़ी अच्छी लगी होगी। और इसका नेम आप यहाँ पे देख लीजिए, demo dot S N Jain dot com, demo dot S N Jain dot com जो है आज की हमारी fourth do follow contextual website का नेम है।